जो सपने देखते हैं अक्सर उन्हीं के सपने पूरे होते हैं। आपके फौजी बनने के सपने को साकार करने के लिए SSC MAKER एक बार फिर मैदान में। टॉप क्लास अनुभवी शिक्षकों के मार्गदर्शन में तैयार किया गया SSC GD फौजी बैच, जो देता है आपको 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें SSC GD फौजी बैच मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। ऑफर सीमित समय के लिए उपलब्ध। अधिक जानकारी के लिए आप SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, मैं जोगिंदर सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC MAKER पर। गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ गए हैं, आप सभी बच्चों से अनुरोध है एक बार आप सभी इस क्लास को शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। जैसा कि आप सभी को पता है, आपके एग्जाम की डेट आ गई है और उसी डेट के साथ याद रखिएगा आपके एग्जाम भी शुरू हो जाएंगे। समय आपके पास कम है, तो इस बचे समय में जितना हो सके जितना हो सके और पास की चीजों को छोड़ दीजिए और पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। SSC MAKER ऐप पर आपको फौजी बैच मिल रहा है SSC GD के लिए, तो उसे जरूर ज्वाइन कीजिए और रेगुलर चल रही है आपकी यूट्यूब की क्लासेस, इनके साथ भी आपको जुड़ना है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो 11 बजे आपकी क्लास चल रही है, ये चल रही है आपकी SSC GD के लिए, जिसमें हम जीएस स्पेशल के उन महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कर रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं उन सभी क्वेश्चंस को जो है आप यहां पर करेंगे, ठीक है। चलिए <coughs> एक बार आप सभी क्लास को शेयर जरूर कर दीजिए और उसके बाद हम क्लास को शुरू करते हैं। आ, सुमित्रा, आंसू, राखी, फाजिल, टाइगर, निमित, सीपीएन, हर हर्षमिता, अच्छा, आ, अनिल, एलिसा, कुलदीप, विकास, प्रवीण, ब्रजेश, सुमित, गोरखा, टाइगर, शिवानी, मानसी। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, लिटिल। चलिए क्लास को एक बार सभी जो है बच्चे जितने भी क्लास के साथ जुड़ गए हैं शेयर जरूर कर दीजिएगा। और याद रखिएगा यही समय है पढ़ने का, ये जो अभी समय आपका चल रहा है यही समय है आपका पढ़ने का। और अगर आप इस समय में छूट जाते अगर ये समय जो आपका अभी है इसे अगर <coughs> आप अच्छे से यूटिलाइज नहीं करते हैं तो यकीन मानिए अभी जो आपका एग्जाम होने वाला है उसमें आपको बहुत ही अधिक तकलीफ होने वाली है। पहला क्वेश्चन है, प्रथम एंग्लो बर्मी युद्ध का अंत फिल इन the blanks पर हस्ताक्षर करने पर हुआ था। पुरंदर की संधि, यानडाबो की संधि, तेतालिया की संधि, सालबाई की संधि। The first Anglo Burmese war ended with the signing of treaty of Purandar, treaty of Yandabo, treaty of Tetalia और ट्रिटी ऑफ सालबाई। आपको बताना है किसके साथ जो है पहला आंग्ल बर्मा युद्ध जो है ये सुर आ, समाप्त हुआ था, किस संधि के बाद, ये आपको बताना। ठीक, बहुत अच्छे, क्या हो जाएगा तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका यानडाबू की संधि। और अगर आपसे पूछे ये कब हुई है तो याद रखिएगा ये हुई है 1826 में। कब हुई है? ये हुई है 1826 में। और जो प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध है ये शुरू हुआ था 1824 में। दो साल तक ये युद्ध चला और उसके बाद ये संधि हुई है, तो ये आपको याद रखना है। पुरंदर की संधि के बारे में याद रखिएगा ये 11 जून, कब? 11 जून 1665 को हुई है आज जयसिंह, सवाई जयसिंह और शिवाजी महाराज के बीच। किसके? सवाई जयसिंह और शिवाजी, इनके बीच जो है क्या हुई है, इनके बीच जो है ये आ, संधि हुई है, तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा अगर तेतालिया की तेतालिया की संधि की बात करें तो यह अठारह सौ सत्तावन में हुई है, सत्रह में हुई है। किसके बीच? सिक्किम और ब्रिटिशर्स के बीच जो है ये संधि हुई है। किसके बीच? सिक्किम और ब्रिटिशर्स के बीच जो है ये संधि हुई है, ये आपको याद रखना है, यानी ब्रिटिश भारत। और सालबाई की संधि की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा ये अंग्रेजों और मराठों के बीच हुई है। अंग्रेजों और मराठों के बीच जो है ये संधि हुई है। अगर आपसे पूछा जाता है कि कब ये संधि हुई है तो याद रखिएगा ये जो सालबाई की संधि है ये हुई है आपकी 1782, किसमें? 1782 में जो है ये संधि हुई है, तो ये आपको याद रखना है। ठीक, अगला, पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे स्थापित किया गया है? आपको बताना है इनमें से कौन सी एक चीज है जो स्थापित हुई है पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। निर्देशकों की अदालत, नियंत्रण बोर्ड, राजस्व बोर्ड, स्थायी परिषद। Under the Pitt's India Act which of the following was established? Board of director, control board, board of revenue और स्टैंडिंग काउंसिल। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका दूसरा, और आपको बताना है इसके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा। बताओ। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया।
अनीसा शुक्ला, स्नेहा, गणेश, रजनीश, ज्योति। याद रखिएगा आप सभी बच्चे, आप सभी को इस क्लास को एक बार शेयर जरूर करना है और आपको एक बार इसे लाइक करना है। क्या करना है? एक बार शेयर और एक बार लाइक करना है, बता, ठीक है। चलिए एक आपको बताना है जो पिट्स इंडिया एक्ट था जो सत्रह सौ चौरासी में लाया गया था, सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर में। कब? सत्रह सौ तिहत्तर में जो आया था, आपको बताना है। इसके साथ एक नई चीज इंट्रोड्यूस की गई थी और वो क्या थी? तो याद रखिएगा board of control, control board, BOC या नियंत्रक बोर्ड। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। <clears throat> अच्छा, कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? आपसे पूछ रहा है कलकत्ता में जो उच्चतम न्यायालय है इसकी स्थापना इनमें से किस एक के द्वारा की गई है? सत्रह सौ तिहत्तर का अधिनियम, विनायक अधिनियम, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया अधिनियम और आपका सॉरी वो सत्रह सौ चौरासी था पिट्स इंडिया एक्ट जो इससे पहले बताया था मैंने, है ना। एक मिनट उसी को सही कर दूं मैं ना, पिट्स इंडिया एक्ट सेवनटीन एट्टी फोर, ठीक है। अच्छा, आ सत्रह सौ तेरह का विनायक अधिनियम, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया अधिनियम और सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर अधिनियम और अठारह सौ तेरह का आ, चार्टर अधिनियम। आपको बताना किसके जरिए जो है, आपको बताना है कि आ, जो उच्चतम न्यायालय है इसकी स्थापना की गई है। बताओ फटाफट से क्या हो जाएगा। <coughs> ये देखो, उम्मीद है आपको ये दिखाई दे रहा होगा, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो अब दिखाई दे जाएगा। दिख रहा है? देखो रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, इसके जल्दी इसके जरिए क्या हुआ, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, जो गवर्नर जनरल था बंगाल का, उसे आ, ये इंट्रोड्यूस किया गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स यानी कि जो नियंत्रक बोर्ड था वो बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना इसी के तहत, यानी उच्चतम न्यायालय जो है इसकी स्थापना इसी के तहत हुई थी। पिट्स इंडिया एक्ट 1784, इसके तहत बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो डायरेक्टर्स थे ना वो लेकर आए गए थे। बोर्ड ऑफ कंट्रोल ये Pitt's of India Pitt's India act के जरिए लाया गया। Charter act 1833, governor general of Bengal made governor general of India, जो गवर्नर जनरल बंगाल का था ना उसे इंडिया का यानी कि भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। Governor general of India was given exclusive power for British India, जो ब्रिटिश इंडिया था उस समय जो गवर्नर जनरल था उसे बहुत अधिक शक्तियां दी गई थी। एंड ऑफ कंपनी मोनोपोली, और जो कंपनी की मोनोपोली थी उसे समाप्त कर दिया गया 1833 में। बेसिकली 1813 में ही आ, इसे समाप्त किया गया था, जिसमें जो है चाय और आ, चीन के साथ व्यापार को छोड़ दिया गया, लेकिन बाद में वो भी समाप्त कर दिया गया। And attempt to introduce open competition, और बाकी के जो और भी व्यापारिक कंपनियां थी उन्हें भी अनुमति दे दी गई कि वो भी ईस्ट में जाके व्यापार कर सकती हैं। Charter act 1853, executive and legislation functions of governor general separated, addition of six new member called the legislative council of he council. जो गवर्नर जनरल की काउंसिल थी ना, उसमें छह लोग और नामित किए गए, जोड़े गए। Open competition system for civil services introduce. जो मैकाले था ना, उसने जो सिविल सर्विसेज का जो कंपटीशन था उसे सभी के लिए ओपन करा दिया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, इसके तहत जो गवर्नर जनरल था भारत का, उसे आ, भारत का वायसराय बना दिया गया और 15 मेंबर की काउंसिल में उसे हेड बना दिया गया। यह किया गया था आपका 1858 में। और जो ब्रिटिश कंपनी की जो ताकत थी उसे समाप्त करके उसके उसकी जो सत्ता है वो आ, ब्रिटिश एम्पायर को सौंप दी गई थी। तो ये आपको याद रखना। अगर इसकी बात करें तो क्या हो गया इसका जवाब? ये हो गया आपका 1773 का विनायक बोर्ड यानी रेगुलेटरी एक्ट ऑफ 1773। आगे रोलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू हुआ? Lord Chelmsford, Lord William, Lord Minto और Lord Bentinck. During whose time the Rowlatt Act 1990 was enacted? Lord Chelmsford, Lord William, Lord Minto और लॉर्ड बेंटिक। जो ये आपका रोलेट एक्ट है, इसी को काला कानून, क्या इसी को काला कानून भी जो है कहा जाता है। याद रखिएगा, इसी के चलते जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था, इसी के चलते जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था। कमेंट में लिखकर बताओ कि वो कब हुआ था, कमेंट में लिखो कि वो कब हुआ था, ये आपको कमेंट में लिखना है, ठीक है। दूसरा एक चीज और जो आपको याद रखनी है यहां पर आ, रोलेट एक्ट को लेकर, आ, अच्छा अच्छा एक बात बताओ, आ, रोलेट एक्ट को लेकर जो विद्रोह है, आ, जो रोलेट एक्ट आया था, आ, इससे पहले, या फिर ये बताओ जो खिलाफत आंदोलन है ये रोलेट एक्ट से पहले हुआ था या रोलेट एक्ट के बाद हुआ था, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। <clears throat> अगला, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 इनमें से किस पर आधारित था? साइमन कमीशन पर, लॉर्ड कर्जन कमीशन पर, डिमिट्रोव थीसिस पर और लॉर्ड क्लाइव की रिपोर्ट पर। What was the government of India act 1935 based on? Simon commission, Lord Curzon commission, Dimitrov thesis और the Clive the Lord Clive report. आपको बताना है किस पर यह आधारित था, किस पर यह आधारित था, यह आपको बताना है, ठीक है। बताओ जरा। साइमन कमीशन, देखो क्या कह रहा है ये। A commission sent to review the success of the Government of India Act in 1990। 19 1919 में जो गवर्नमेंट एक्ट लेकर आया गया था ना, उसकी सक्सेस वो कितना सफल रहा, इसको रिव्यू करने के लिए इसे भेजा गया था, ठीक है। The review was brought forwarded to 1927। ये उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सत्ताईस में ये साइमन कमीशन बना था, उसके बीच की बात कर रहा था। साथ में the seven man commission was headed by Sir John Simon, there was no Indian representation. जो आपका ये साइमन कमीशन था इसमें सात लोग थे जिन्हें सॉरी हाँ सात लोग थे जिन्हें आ, जो लीड कर रहे थे वो थे सर जॉन साइमन, उन्हीं के नाम पर इसे साइमन कमीशन कहा गया। लेकिन इसमें एक भी भारतीय प्रतिनिधित्व नहीं था। The Indian were angered by the commission as it showed that the British government were unwilling to let Indian has have a say. मतलब जो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने इसमें एक भी व्यक्ति को, भारतीय व्यक्ति को शामिल नहीं किया, ना प्रतिनिधित्व दिया, यानी कि इन्होंने ये एंगर थे, मतलब गुस्से में थे, क्योंकि ये भारतीयों की बात, जो भारतीयों को कहने का मौका नहीं देना चाह रहे थे, ठीक है। अच्छा, it was made by huge organised protest in Bombay, और इसके चलते बॉम्बे में प्रोटेस्ट हुआ था, याद रखिएगा। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने इसका बॉयकॉट किया था, यह भी आपको याद रखना है। A report issued in 1930, 1930 में ये रिपोर्ट इशू हुई थी और इसी के चलते इन्होंने कहा था कि जो abolishing the dyarchy and establish a federal India, इन्होंने कहा था जो डायआर्की है, जो द्वैतवाद है, जो द्वैत का सिद्धांत, सॉरी द्वैतवाद नहीं, जो द्वैत सिद्धांत है, जो द्वैत सरकार है, उसे समाप्त करके भारत में एक संघ की स्थापना करनी चाहिए। और फिर 1935 का भारत सरकार अधिनियम आया था, जिसमें उसके बाद भारत सरकार अधिनियम आया था 1935, जिसमें केंद्र में द्वैध शासन लागू किया गया, प्रांतों से द्वैध शासन हटा दिया गया, भारत एक अखिल भारतीय संघ होगा, इसकी संकल्पना भी 1935 में की गई थी। और याद रखिएगा साइमन कमीशन, जो इसका सही जवाब है ये साइमन कमीशन है, और साइमन कमीशन के विरोध में ही जो लाठीचार्ज हुआ था, उसी लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। याद रखिएगा 1927 में यह बना था, पर यह भारत पहुंचा था 1928 में। कब यह भारत कब आया था? भारत आया था 1928 में, और इसी के चलते साइमन गो बैक के नारे भी लगाए गए। भारत के लिए संविधान बनाने वाली संविधान सभा किस वर्ष स्थापित हुई थी? भारत के लिए जिस संविधान सभा ने संविधान बनाया ना, वो गठित कब की गई थी, ये आपसे पूछ रहा है। In which year was the constituent assembly established to frame the constitution for India? 1947, 1948, 1946 और 1949। बताओ जरा क्या हो जाएगा। उनके सिर में चोट लगी थी एक्चुअली में, जब वो तो वो टर्बन पहने थे, इस वजह से उनके सिर पर थोड़ी कम चोट लगी, लेकिन फिर भी उनकी मृत्यु उससे हो गई थी। वो घायल हो गए थे और घायल होने की वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी। सिर पर लाठियां पड़ी थी उनके, इस चक्कर में ऐसा हुआ था, ठीक है। <clears throat> अभिजीत, आकाश, रवि, सुमित, कौटिल्य, आकाश, विपिन, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा याद रखिएगा, ये हो जाएगा आपका 1946। किस आधार पर? तो याद रखिएगा इसके लिए मिशन आया था भारत में, कैबिनेट मिशन। <clears throat> क्या आया था इसके लिए? आया था आपका कैबिनेट मिशन। तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा जो कैबिनेट मिशन है, इसी के चलते जो है आ, बारह अगस्त। कब? बारह अगस्त को जो वायसराय है उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू को बुलाया था कि आप अंतरिम सरकार बना सकते हैं, और इसी के चलते चार दिन बाद 16 अगस्त को मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था, ये आपको याद रखना है। इसी के चलते संविधान सभा का गठन हुआ था, ये आपको याद रखना है। और संविधान सभा जो है ये पहली जो संविधान सभा है ये 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक इसकी हुई थी। दूसरी बैठक हुई इसकी 11 दिसंबर 1946 है ना। अंतिम हुई थी 24 जनवरी 1950। टोटल सत्र कितने हुए हैं? टोटल सत्र हुए हैं इसमें 11। टोटल सत्र, मैं याद रखिएगा मैं सत्र की बात कर रहा हूं, बैठकों की नहीं। टोटल सत्र ये पूछ लेता है, टोटल सत्र कितने हुए हैं? टोटल सत्र हुए हैं 11, ठीक है। और जिस बैठक में इसे आ, बना के तैयार किया गया, जो संविधान है ये बन के तैयार हुआ है, ये तैयार हुआ है नाइनटीन फोर सॉरी ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1949। लेकिन उस दिन इसे के कुछ प्रावधान लागू किए गए थे, अधिकतर प्रावधान इसके छोड़ दिए गए थे, जो लागू हुए हैं 26 जनवरी 1950 को। कमेंट में लिखकर बताओ क्यों ऐसा किया गया है, क्यों 26 जनवरी 1950 को इसे लागू किया गया, बताओ फटाफट से। अच्छा अगला, ब्रिटिश भारत के किस प्रांत में राजस्व एकत्रित करने की रैयतवाड़ी प्रणाली लागू की गई? इसी की तरह एक महालवाड़ी प्रणाली भी लागू की गई थी। कमेंट में लिखकर बताओ जो महालवाड़ी प्रणाली है ये कौन लेकर आया था और किस जगह पर इसने सबसे पहले इसे लागू किया था, पहली चीज। अच्छा, संविधान सभा का जो पहला अध्यक्ष था वो कौन था? ध्यान से सुनो, संविधान सभा का पहला अध्यक्ष, गलती मत करना, मैं तुम्हारे कमेंट देख रहा हूं, ठीक है। अच्छा एक बात और बताओ, संविधान को बनने में कुल कितना समय लगा? संविधान को तैयार होने में कुल कितना समय लगा है ये आपको बताना है, बताओ जरा। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका सेवन। क्या है क्वेश्चन? क्या है क्वेश्चन? हो जाएगा आपका सेवन। बताओ जरा क्या हो जाएगा इसका सही जवाब। ठीक, बहुत अच्छे। छब्बीस जनवरी को हम गणतंत्र दिवस बना, छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं, छब्बीस नवंबर को हम संविधान दिवस मनाते हैं। आ, कल है, कल छब्बीस नवंबर है ना, कल संविधान दिवस है, कल कॉन्स्टिट्यूशनल डे जो है हम सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन ये टोटल समय है जो एक संविधान को बनने में लगा है। पहले जो अध्यक्ष थे ना इसके, वो थे आपके सच्चिदानंद सिन्हा, पर वो अस्थायी थे। उसके बाद 11 दिसंबर को जो बैठक हुई थी उसमें स्थायी सदस्य चुने गए थे और जिनका नाम था राजेंद्र प्रसाद। तो ये याद रखिएगा। यह महालवाड़ी जो व्यवस्था, सॉरी रैयतवाड़ी जो व्यवस्था है यह दक्षिण भारत में प्रारंभ की गई थी। कब लेकर आई गई थी? लेकर आई गई थी ये सत्रह सौ बानवे में। और किस जगह से प्रारंभ हुई थी? तो प्रारंभ हुई है बारह महल से। कहां से यह प्रारंभ हुई है? बारह महल से। कमेंट में लिखकर यह बताओ कौन इसको लेकर आया था, कौन इसको लेकर आया था यह आपको बताना है। और महालवाड़ी व्यवस्था किसने प्रारंभ की थी यह भी आपको कमेंट में लिखकर बताना है। आगे दादाभाई नौरोजी के अनुसार स्वराज का अर्थ था पूर्व स्वतंत्रता, स्वशासन, आर्थिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता। According to Dadabhai Naoroji Swaraj mean pre independence, self government, economic freedom और पॉलिटिकल फ्रीडम। ये जो स्वराज शब्द का इस्तेमाल करते थे इसका मतलब क्या है? देखो स्वराज शब्द का पहला प्रयोग जो है यह स्वामी दयानंद द्वारा किया गया है। किसके? स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा सबसे पहले जो है स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया है। पर अगर ऑफिशियल मांग की जाए या इसकी बात की जाए कि ऑफिशियली कब आ, मांग की गई थी स्वराज की, और या ऑफिशियली जिस शब्द का प्रयोग किया गया स्वराज, वो किया है दादाभाई नौरोजी ने, जो कि 1906 का अधिवेशन था, उसमें इन्होंने जो है इसकी मांग की थी। तो ये आपको याद रखना है। ऑफिशियल मांग स्वराज के लिए, या कहें ऑफिशियली कांग्रेस ने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग एज अ मांग कब किया या किसने किया, तो दादाभाई नौरोजी ने किया। ठीक है, अच्छा अगर इसकी मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा इनके कहने का मतलब था स्वशासन, सेल्फ गवर्नमेंट। ये जो स्वराज की बात करते थे वो कहते थे कि हम अपना राज खुद चला लेंगे, बस तुम निकल लो यहां से, है ना, ऐसा इनका कहना था। इनकी एक बुक है, कमेंट में लिखकर बताओ, इनकी एक बुक है, याद रखिएगा दादाभाई नौरोजी ही वो पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत के प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय उसका अनुमान लगाया था, सबसे पहले व्यक्ति यही थे। और इनकी एक बुक है, वो कौन है ये आपको बताना है। ठीक है, चलिए <clears throat> रैयतवाड़ी मुनरो द्वारा, है ना, ठीक है, पर महालवाड़ी है ना, इसका सही जवाब हो जाएगा आपका यही। चलिए आगे आ, एक बात और याद रखिएगा, जो दादाभाई नौरोजी है ना, उन्हें ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है, यानी कि भारत का सबसे वृद्ध पुरुष कहा जाता है उन्हें, है ना। और दयानंद सरस्वती के बारे में याद रखिएगा, इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। कमेंट में लिखकर बताओ कब की थी। दूसरी चीज जो आपको याद रखनी है, इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है, कौन सी है लिखो, उसका हिंदी अनुवाद इन्होंने केशव चंद्र सेन के कहने पर किया, उनके सुझाव पर किया। ठीक है, ये आपको याद रखना है। इन्होंने पहला हेडक्वार्टर कहां बनाया और आर्य समाज के लिए पहला हेडक्वार्टर कहां बनाया और दूसरा हेडक्वार्टर कहां बनाया, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। Poverty and un British rule in India, ये दादाभाई नौरोजी की है। दादाभाई नौरोजी वो व्यक्ति थे जिन्होंने पहली बार आय का अनुमान लगाया था। लेकिन अगर वैज्ञानिक आधार पर पूछा जाए किसने आय का अनुमान लगाया, तो वो थे बी के आर बी राव। याद रखिएगा बी के आर बी राव। ठीक, अच्छा कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? Annie Besant, Shrimati Sarojini Naidu, Shrimati Nelly Sengupta, Aruna Asaf Ali. Who was the first woman president of Congress? Question ध्यान से पढ़ो, हो सकता है गलती जल्दी जल्दी में तुम इसे गलत करो। ठीक है, <clears throat> मैकेंजी, चलो ठीक है।
देखो बात ध्यान से सुनो थोड़ा सा। देखो यहां पूछ रहा है पहली महिला, पहली भारतीय महिला नहीं पूछ रहा, पहली महिला जिसने कांग्रेस की अध्यक्षता की है, और वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी, याद रखिएगा, श्रीमती एनी बेसेंट। कमेंट में लिखकर ये बताओ इन्होंने किसमें की थी, इन्होंने कौन से सन में अध्यक्षता की है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। याद रखिएगा जो एनी बेसेंट है इन्होंने home rule league, home rule league की इन्होंने स्थापना की थी, तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा जो एनी बेसेंट है इन्होंने एक पत्र निकाला था जिसका नाम था न्यू इंडिया। क्या नाम था? जिसका नाम था न्यू इंडिया। तो ये आपको याद रखना है। न्यू इंडिया से याद आया, एक नाम था यंग इंडिया, भूलिएगा मत। यंग इंडिया जो है ये महात्मा गांधी लेकर आए थे। किसने? महात्मा गांधी द्वारा यह पत्रिका निकाली गई थी, यंग इंडिया। न्यू इंडिया जो है ये है एनी बेसेंट की पुस्तक, तो याद रखिएगा। 1917 कलकत्ता का अधिवेशन, बहुत अच्छे। अगर पहली भारतीय महिला पूछी जाए, अगर आपसे पूछा जाए पहली भारतीय महिला कौन थी जिन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, तो प्रथम भारतीय महिला हो जाएंगी आपकी, याद रखिएगा, प्रथम <clears throat> भारतीय महिला ये कौन हो जाएंगी? ये हो जाएंगी श्रीमती सरोजिनी नायडू। तो ये आपको याद रखना है। आगे, बाल पाल और लाल अत्यंत प्रमुख नेता थे। बाल पाल और लाल ये अत्यंत प्रमुख नेता थे किसके? स्वराज पार्टी के, मिलिटेंट नेशनल पार्टी के, गदर पार्टी के, कांग्रेस पार्टी के। बाल पाल और लाल वर वेरी प्रोमिनेंट लीडर। किसके प्रोमिनेंट लीडर थे ये? यानी कि बहुत ही प्रमुख इंपॉर्टेंट लीडर थे किसके, ये आपको बताना है। किस पार्टी से ये संबंधित थे ये बताना है। अच्छा ये बताओ, सरोजिनी नायडू जो है उन्होंने कौन से अधिवेशन में अध्यक्षता की थी? ठीक है, सरोजिनी नायडू ने कौन से अधिवेशन में अध्यक्षता की थी ये आपको बताना। बताओ, क्वेश्चन है आपका टेन, ठीक। हम्म, चलिए क्या हो जाएगा? गदर पार्टी के नहीं थे। अच्छा, गदर पार्टी की स्थापना कहां हुई थी और किसने की थी बताओ। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की है कमेंट में लिखकर बताओ। इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका डी, कांग्रेस पार्टी। किसके? कांग्रेस पार्टी। आर्य समाज की स्थापना हुई है 1975 में, और पहला जो हेडक्वार्टर है उन्होंने बनाया था मुंबई। दूसरा हेडक्वार्टर उन्होंने बनाया था 1977 में लाहौर में, ठीक है। और उन्होंने लिखी है सत्यार्थ प्रकाश, दयानंद सरस्वती ने जो पुस्तक लिखी है संस्कृत में लिखी थी दया सत्यार्थ प्रकाश, बाद में उसका हिंदी अनुवाद भी उन्होंने किया था केशव चंद्र सेन के कहने पर, आ, उनकी सलाह पर, और ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। <clears throat> अच्छा, इसकी सही जवाब बता आ, हो गया आपका कांग्रेस पार्टी। अगर भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा यानी डोमिनियन स्टेट किस तारीख को मिला? पूछ रहा है भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा यानी डोमिनियन स्टेट किस तारीख को मिला? 15 जनवरी 1947, 15 अगस्त 1947, 15 अगस्त 1950, 15 अक्टूबर 1947। On which date did India get the jurisdictional status डोमिनियन स्टेटस, तो आपको बताना कब इसे ये प्राप्त हुआ है। देखो अगर मैं बात करूं स्वराज पार्टी की तो वो उन्नीस सौ तेईस उन्नीस सौ तेईस को मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने की है, ठीक है। आ, जो गदर पार्टी है इसकी स्थापना लाला हरदयाल ने 1913 में सैन फ्रांसिस्को जो कि अमेरिका में है वहां पर किया है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। भारत उन्होंने ही गदर आंदोलन भी चलाया था, जो गदर पार्टी थी ना उनकी, उसी को लेकर उन्होंने गदर आंदोलन भी चलाया था, ये याद रखिएगा। भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा किस तारीख को मिला? तो याद रखिएगा ये मिला है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब मिला है? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसी दिन हम स्वतंत्र हुए थे, तो ये आपको याद रखना है। अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष थे कौन, ये आपको बताना है। बताओ, Who was the first Muslim president of the Indian National Congress? Mohammad Ali Jinnah, Badruddin Tyabji और सर सैयद अहमद खान और अबुल कलाम आजाद। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व, ठीक है। और बताओ जरा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। बहुत अच्छे, बढ़िया, क्या हो जाएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका बदरुद्दीन तैयब। अगर I N Indian National Congress की बात करें, I N C की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना हुई है अठारह सौ पिचासी में, और अठारह सौ पिचासी में इसकी स्थापना करने वाला कौन था? तो याद रखिएगा अठारह सौ पिचासी में इसकी जो स्थापना है ये की है ए ओ ह्यूम ने। किसने? ए ओ ह्यूम ने। और ये इसका पहला या प्रथम सचिव भी बना था। क्या बना था? प्रथम सचिव ये इसका बना था। I N I N C का अध्यक्ष पहला कौन था? तो याद रखिएगा W C Banerjee. W C Banerjee. Comment में लिखकर बताओ डब्ल्यू सी जो बनर्जी हैं आ, इनका पूरा नाम क्या है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं अबुल कलाम आजाद की, तो सबसे कम उम्र के, सबसे कम उम्र के कौन थे? सबसे कम उम्र के ये आ, आ, अध्यक्ष रहे थे और सबसे लंबे समय तक, सबसे लंबे समय तक ये अध्यक्ष रहे थे, ठीक है। अच्छा, जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी, जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी उस समय, जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था बताओ? व्योमेश चंद्र बनर्जी, बहुत बढ़िया।
व्योमेश चंद्र बनर्जी, हाँ ठीक है। चलो अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? How many delegates attended the first session of the Indian National Congress? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, ये आपको बताना। जो पहली कांग्रेस हुई थी, आ, पहली कांग्रेस अध्यक्षता हुई थी ना उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ पिचहत्तर में, है ना। बेसिकली पहले वो पूना में होने वाली थी, लेकिन वहां प्लेग फैल गया था, इसके लिए चलते फिर ये मुंबई में हुई थी, है ना। आ, तब तो बंबई कहते थे, तो बंबई में हुई थी। आ, आपको यह बताना है कि इसमें टोटल कितने लोगों ने भाग लिया था, ये आपको बताना। बताओ कितने लोगों ने इसमें भाग लिया था। क्वेश्चन है आपका थर्टीन, सेवेंटी टू, बहुत अच्छे। कितने लोगों ने? सेवेंटी टू ने जो है इसमें भाग लिया था, पार्टिसिपेट किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीसवें सत्र के अध्यक्ष कौन थे? याद रखना 19 में, 20 में, इस तरह से भी आपसे कई बार पूछ लेता, तो जो महत्वपूर्ण है वो याद रखिएगा। जैसे उन्नीसवां महत्वपूर्ण है, बताओ आप भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीसवें सत्र के अध्यक्ष कौन थे? Gopal Krishna Gokhale, sir Henry Cotton, Lal Mohan Ghosh और सुरेंद्रनाथ बनर्जी। बताओ जरा क्या हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका फोर्टीन। बताओ जरा। और ये जो उन्नीसवां सत्र है, ये जो उन्नीसवां सत्र है ये कब हुआ था? तो याद रखिएगा ये जो उन्नीसवां सत्र है ये 1903 में हुआ था। कौन सा? ये जो उन्नीसवां सत्र है ये 1903 में हुआ था। और सत्र कौन सा था? तो ये था मद्रास का सत्र, ठीक है। इसकी अध्यक्षता की थी लाल मोहन घोष ने। किसने? इसकी जो अध्यक्षता है ये की थी लाल मोहन घोष ने। तो ये आपको याद रखना है। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता की है, कमेंट में लिखकर बताओ। याद रखिएगा इन्हें बाक पटु वक्ता, क्या बाक पटु वक्ता इन्हें कहा जाता है। याद रखिएगा इन्होंने ही जो है भारतीय सेवक संघ, भारतीय इंडियन सिविल सोसाइटी सेवक संघ, इसकी स्थापना की थी। तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने जो है, इन्होंने जो स्थापना की है वो है इंडियन नेशनल एसोसिएशन। इन्होंने की थी, थी इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना इन्होंने की थी कब? 1876 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 1920 के भारतीय कांग्रेस अधिवेशन का आयोजन फिल इन द ब्लैंक्स में किया गया था। आपको बताना है कि 1920 सितंबर में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था इसका आयोजन कहां किया गया? Calcutta, Madras, Nagpur, Lucknow. The Indian Congress session of September 1920 was held in Calcutta, जो कि नाम कोलकाता है, मद्रास, चेन्नई, नागपुर और लखनऊ। बताओ जरा क्या हो जाएगा। और याद रखिएगा ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, ठीक है, क्या है, महत्वपूर्ण है। और ये जो अधिवेशन है ना 1920 का, ये 1920 का विशेष अधिवेशन है। क्या है, 1920 का विशेष अधिवेशन है ये, तो ये आपको याद रखना है। और इसकी जो आ, लाला लाजपत राय द्वारा जो है क्या की गई थी, इसकी लाला लाजपत राय द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कहां पर, ये हो जाएगा आपका कलकत्ता में। अगला, <clears throat> कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था 1 अगस्त 1920 से। कब से? 1 अगस्त 1920 से ये प्रारंभ हुआ था। आपसे पूछ रहा है कि इसका जो प्रस्ताव है ये लेकर आया गया कब? तो इनका जो प्रस्ताव है ये लेकर आया गया आपका बी, यानी कि नागपुर अधिवेशन 1920 में। और याद रखिएगा ये थे सी विजय राघवाचार्य। क्या नाम था इनका? इनका नाम था सी विजय राघवाचार्य। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 1919 में निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं हुई थी? आपको बताना है 1919 में निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं हुई थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, बंगाल का विभाजन हुआ, रोलेट एक्ट पारित किया गया, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की घोषणा की गई। Which of the following did not happen in 1919? Jallianwala Bagh massacre took place, Bengal was partitioned और रोलेट एक्ट वाज पास्ड और Montagu Chelmsford reform was announced. Question क्या है? क्वेश्चन है आपका 17 और आपको बताना है इसके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा। बताओ फटाफट से, 1919 में निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं हुई थी? कौन सी घटना नहीं हुई है 1919 में? बताओ जरा। <clears throat> बहुत बढ़िया, 1919 में कौन सी घटना इनमें से नहीं हुई है? जलियांवाला बाग हत्याकांड, बंगाल का विभाजन, रोलेट एक्ट पारित किया गया, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की घोषणा की गई। तो कौन सी एक जो घटना है ये 1919 में नहीं हुई है? तो जो बंगाल विभाजन है ये 1919 में नहीं हुआ है। बंगाल विभाजन हुआ है आपका 1905 में। कब? 1905 में। और किसके समय में? तो लॉर्ड कर्जन के समय में। किसके समय में? लॉर्ड कर्जन के समय में। होम रूल लीग की स्थापना की गई कब? जो होम रूल लीग है इसकी स्थापना कब की गई? तो याद रखिएगा इसकी स्थापना की गई है आपका 1916, यानी कि <coughs> बंगाल विभाजन के दौरान नहीं की गई, कांग्रेस अधिवेशन के दौरान नहीं की गई। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो संघर्ष है ये 1919 में हुआ था, प्रथम विश्व युद्ध के बाद। कब? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? Maulana Ahmad Ali, Mohammad Ali Jinnah, Aga Khan, Hakim Ajmal Khan. Who founded the All India Muslim League? इनमें से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? तो याद रखिएगा आगा खान ने की थी और इसकी स्थापना हुई है 1906 में। कब? 1906 में। और 1906 में कहां पर? तो याद रखिएगा पूर्वी बंगाल में उस समय हुई थी। जो बंगाल विभाजन हो गया था ना, उसके बाद पूर्वी बंगाल में इसकी स्थापना की गई थी आगा खां और सलीमुल्लाह खां के द्वारा। आगा खां और सलीमुल्लाह खान के द्वारा। भारत सेवक समाज की स्थापना इनमें से किसने की? तो मैंने आपको बताया है इसकी स्थापना की है गोपाल कृष्ण गोखले ने। ठीक है, चलिए अगला, गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने किस वर्ष की थी? महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की जो स्थापना है ये किस वर्ष की थी? तो याद रखिएगा इन्होंने ये जो स्थापना है ये की थी 1917 में। अच्छा अगला, 1928 में भारत में आए उस कमीशन का नाम बताएं जिसका उद्देश्य भारत की संवैधानिक व्यवस्था में सुधार करना था। यह 1928 में भारत में आया था और यह चाहता था कि भारत में संवैधानिक सुधार जैसी कोई चीज सामने आए। कौन सा था वो? Rowlatt Act, Pitt's India Act, Bengal विभाजन, Simon Commission. Name the commission that came to India in 1928 whose objective was to improve the constitutional system of India. Rowlatt Act, Pitt's India Act, partition of Bengal और साइमन कमीशन। क्या हो जाएगा? क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका 22। अगर बात की जाए तो कौन सा आया था? तो याद रखिएगा ये था आपका साइमन कमीशन। बाल गंगाधर तिलक किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? अच्छा, महात्मा गांधी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? महात्मा गांधी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे ये आपको बताना है ना। कौन थे जिन्होंने इन्हें सलाह दी थी कि एक साल तक भारत का भ्रमण करो, आंखें खोलकर और मुंह बंद करके। ठीक, बहुत अच्छे। क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है, आप बाल गंगाधर तिलक किसे मानते थे? तो ये मानते थे दादा भाई नेहरू जी को। किसको? दादा भाई नेहरू जी को। चिटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया? चिटगांव शस्त्रागार पर जो धावा है ये किसके नेतृत्व में बोला गया है ये आपको बताना है। किसने जो है आ, इस पर आ, चिटगांव पर जो शस्त्रागार था उस पर हमला किया था? कब? 1930 में। कब? 1930 में। इनका नाम क्या था? इनका नाम था सूर्य सेन। इन्हें मास्टर दा भी कहा जाता था। इन्हें मास्टर दा भी जो है इन्हें कहा जाता था, ये आपको याद रखना है। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव, इनको फांसी कब दी गई है ये आपको बताना है। ठीक है। अच्छा, अमेरिका में शीतलहर की वर्तमान अवधि का कारण क्या है? जो आ, अमेरिका में शीतलहर होती है और उसमें ना ए, आ, वो एक लंबे समय तक चलती है, उसका कारण क्या है ये आपसे पूछ रहा है। जैव विविधता और आवास, जलवायु और ऊर्जा, राजनीतिक प्रशासन, ध्रुवीय बवंडर। What is the reason for the current period of cold wave in America? Biodiversity and habitat, climate and energy, political administration और पोलार वर्टेक्स। क्या है इनका, इसका कारण ये आपको बताना। बताओ जरा क्या कारण है, है ना। और याद रखिएगा इस क्लास को शेयर जरूर आपको करना है तो कर दीजिए, साथ में आपको इसे लाइक करना है, ठीक है।
<coughs> ये है कारण। ये क्या उत्तरी अमेरिका, ये क्या उत्तरी अमेरिका, ठीक है। जब स्प्रिंग या समर यानी मार्च से जून तक का समय होता है तो जो ठंडी हवा है ना ये नीचे की ओर बहने लगती है, है ना। तो जो ये जो जेट स्ट्रीम है ये वीक हो जाती है, है ना। तो ये जो पोलार वर्टेक्स है ना, जो ऊपर है, जो उत्तरी और दक्षिणी दोनों ध्रुवों पर ये पोलार वर्टेक्स आते हैं, जिसमें जो हवा है वो बहुत तेजी से गोल गोल घूमने लगती है और इसका क्षेत्रफल बहुत कई हजार किलोमीटर में फैल जाता है, ठीक है। जब ये स्ट्रांग होता है, और ये तब होता है जब जेट स्ट्रीम स्ट्रांग होती है ना, और जो कोल्ड एयर है, जो ठंडी हवा है, उसे ये कंटेन कर लेता है और तेजी से घूमता है। इसी के चलते जो है ध्रुवीय विमंडल, जिसे हम पोलार वर्टेक्स कहते हैं, इसके कारण जो अमेरिका है, अमेरिका और कनाडा, अमेरिका और कनाडा दोनों में जो शीत लहर है वो तेजी से चलती है। जो शीत लहर है ये तेजी से चलती है आज और लंबे समय तक रहती है। वहीं जब वीक या आ, स्प्रिंग या समर का समय होता है या जब गर्मी का समय होता है इनके यहाँ मार्च से जून में, उस समय क्या होता है, इस समय जो जेट स्ट्रीम है ये वीक हो जाता है और जो पोलार वर्टेक्स है वो उतना, देखो यहाँ कलर में ही देख पा रहे हो, उतना इंटेंस नहीं होता और इसीलिए जो शीत लहरें वगैरह उस समय होती है आ, वो क्या होती है, वो कम होती है, है ना, ठीक। मतलब स्पेशली इसकी अगर हम बात करें तब तो ये बात हो गई आपकी उत्तरी आ, अमेरिका में भी उत्तरी पार्ट और कनाडा वाला पार्ट, ठीक है। अच्छा आगे, किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? इनमें से कौन सा वह क्षेत्र है जहां पूरे साल वर्षा होती है? भूमध्य सागरीय क्षेत्र, विषुवतीय, उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण। Which region receive rainfall throughout the year? Mediterranean, equatorial, tropical और टेम्परेट। और याद रखिएगा आप सभी को इस क्लास को शेयर और लाइक जरूर करना है। क्या करना है? आप सभी को इस क्लास को शेयर करना है, तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इस क्लास को जरूर पहुंचाइएगा। साथ में <clears throat> आ, इसे आपको लाइक भी करना है, ठीक है। किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है आपको बताना, पूरे साल इनमें से कौन से प्रदेश में वर्षा होगी। देखो ये क्या है, ये है पृथ्वी, ठीक है, ये है आपका जीरो डिग्री, ठीक है, ये है आपका साढ़े तेईस, साढ़े तेईस, साढ़े छियासठ और साढ़े छियासठ, ठीक है। ये जो हिस्सा है ये क्या है, ये है उष्णकटिबंधीय, है ना। और इसमें भी जो सर्वाधिक वर्षा या पूरे वर्ष वर्षा होती है वो होती है इस पर, जीरो से दस डिग्री ऊपर और जीरो से दस डिग्री नीचे, zero to ten degree north, zero to ten degree south, यानी टेन डिग्री नॉर्थ से टेन डिग्री साउथ के बीच में वर्षा पूरे वर्ष भर होती है। और यही कारण है कि कई बार आपने सुना होगा कि ब्राजील में चार बजे वर्षा होती ही होती है, है ना। उनका हो गया फोर पीएम शावर, ये इस नाम से प्रचलित है उनके यहाँ, है ना। ये क्या है, ये है आपका विषुवत रेखा। कहां पर? तो याद रखिएगा ये जो विषुवतीय वृत्त है या जो विषुवतीय रेखा है, ये जो आपका इक्वेटोरियल है, इसके नजदीक इक्वेटोरियल, इसके नजदीक पूरे वर्ष वर्षा होती है। और इसीलिए कहा जाता है कि जो इतनी वर्षा होती है कि इस आ, प्रत्येक वर्ष वर्षा होती है, इस वर्षा के चलते यहां पर इतने घने वन जो हैं उग गए हैं कि ऊपर से जब प्रकाश की किरण आती है तो कई बार ऐसा होता है कि जमीन पर प्रकाश की किरण पहुंचती नहीं है। इतने घने वन है कि जो प्रकाश की किरण है, जो प्रकाश है वो ऊपर ही अवरुद्ध हो जाता है, नीचे आ ही नहीं पाता। इसीलिए यह भी कहा जाता है, जैसे अमेरिका में अमेजन के बंगाल, सॉरी ब्राजील में अमेरिका के, सॉरी ब्राजील में अमेजन के जो जंगल काटे जा रहे हैं ना, और अगर इसके बीच के जंगलों को साफ कर दिया जाए या काट दिए जाए तो कभी भी दोबारा पुनः इतने मजबूत या कहें इतने घने जंगल दोबारा इस क्षेत्र में नहीं उग सकेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर बारिश पूरे साल होती है, हर दिन होती है, इससे मिट्टी का होगा कटाव और फिर से उतनी घनी वनस्पति जगना या उगना मुश्किल है। यह आपको याद रखना है, ठीक है। अगला, तूफान की भविष्यवाणी की जाती है जब वायुमंडल का दबाव या दाब, जब वायुमंडल के दाब में क्या प्रभाव आता है तब जाके तूफान की भविष्यवाणी की जाती है। सहसा वह बढ़ जाए, क्रमशः बढ़े, मतलब सहसा मतलब अचानक बढ़ जाए, है ना, सहसा कम हो जाए या क्रमशः कम हो, क्रमशः का मतलब धीरे धीरे कम हो या धीरे धीरे बढ़े, ठीक है। Hurricane is predicted when the atmospheric pressure, आपको बताना क्या हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका 27, बताओ जरा क्या हो जाएगा, कब होता है ऐसा? बेटा तुम अपने घर से तो बाहर निकल नहीं रहे, विषुवत रेखा पे जाके क्या घंटे ही खेती कर लोगे तुम, हैं? तुम घर से बाहर चार कदम तुम निकलते हो, उसके बाद से तुम्हारे घर वाले बुला लेते, लल्ला वापस आ जाओ, दिक्कत हो जाएगी, है ना। तुम विषुवत रेखा पे जाके खेती करोगे, सर्दी तुम मतलब तुमसे घर में बैठ के पढ़ाई नहीं हो रही, सोच के देखो सबसे ज्यादा आसान काम है पढ़ाई करना, है ना, तुमसे वो नहीं हो रहा है ना, खेती करेंगे ये बताओ। अच्छा क्या हो जाएगा, याद रखिएगा जब ये सहसा यानी यूजुअली डिक्रीज हो जाता है या एकदम जो है ये डिक्रीज हो जाता है, ये आपको याद रखना है। अच्छा एल नीनो क्या है आपको बताना है, जो एल नीनो है ये क्या होता है बताओ। एक्चुअल में ये है एल नीनो, ठीक है, इसे मैं थोड़ा अच्छे से, अरे क्या हो गया यार, कोई बात नहीं, इसी को रहने देते हैं। देखो इसे ध्यान से देखो क्या है ये, क्या है देखो, ये वाला है नॉर्मल कंडीशन और ये है आपकी ला नीना कंडीशन, यानी कि ये है आपका अल, आ, ये नॉर्मल कंडीशन है और ये इसकी ला नीना है। अभी मैं अल नीनो वाली कंडीशन दिखा रहा हूँ, एक मिनट ऊपर हो जा भाई, ठीक है, है ना। अब अल नीनो वाली भी देख लो, ये कंडीशन कौन सी है, ये है अल नीनो की कंडीशन। कौन सी है, ये है, ये है अल नीनो की कंडीशन। क्या है ये, इसमें देखो, इसमें जो जैसे कि ये नॉर्मल कंडीशन यहाँ पे देख रहे हैं, नॉर्मली कम ठंडा पानी है, है ना, मतलब जो आ, गर्म जलधारा, वो ठंडी जलधारा जो साउथ अमेरिका के यहाँ पर है, ये जो ठंडा पानी है ये यूजुअली कम है। पर जब अल नीनो आता है, जब अल नीनो आता है तब क्या होता है, तब इसकी जो मात्रा है वो एकाएक बढ़ जाती है, मतलब जो क्षेत्र है ठंडे पानी का वो अचानक से बढ़ जाता है। छह सात सालों में ऐसा होता है, क्यों पता नहीं, ठीक है। ये क्या है, ये है आपका अल नीनो। ला नीना में क्या होता है, ला नीना में याद रखिएगा जो आपका जैसे ये जो क्षेत्र है ये ये कम होता है, पर ला नीना में एकाएक ये थोड़ा सा बढ़ जाता है, ये भी छह सात सालों में एक बार होता है, तो ये आपको याद रखना है। अल नीनो बेसिकली क्या है, तो याद रखिएगा अल नीनो बेसिकली एक उष्ण गर्म जल धारा है। क्या है, और जो अल नीनो है बेसिकली क्या है, तो याद रखिएगा ये एक उष्ण समुद्री धारा है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। ओशियनिक करंट है, हाँ ठीक है। वायु की ऊर्ध्वाधर गति को क्या कहते हैं, जब वायु ऊर्ध्वाधर गति करती है, जैसे आ, ये इस तरह से जब वायु गति करती है तो इस गति को क्या कहते हैं, बताओ जरा। वायु जब ऊर्ध्वाधर गति करती है तो इस गति को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है, बताओ। ये है ऊर्ध्वाधर गति, ये इतने हिस्से की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, इसे क्या कहते हैं बताओ। ऑन द कैमरा कैसे बता दूं ना, वो रिकॉर्ड है ना, ऑन द रिकॉर्ड है, बता नहीं सकता। तुम ऑफलाइन में होते तो मैं तुमको बताता तुमको क्या याद नहीं रखना है ना, दिक्कत तो है, क्या कर सकते हैं, बाउंडेशन है ना, लिमिट, हाँ वही। चलो बताओ, ऊर्ध्वाधर गति, ऊर्ध्वाधर की वायु की ऊर्ध्वाधर गति को क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा इसे कहते हैं वायुधारा, एयर करंट। क्या बोलते हैं इसे, बोलते हैं वायुधारा या एयर करंट। यार विंड डिस्टर्बेंस थोड़ी कहते हैं, वो तो पश्चिमी जो वायु, पश्चिम जो विक्षोभ वगैरह वो अलग चीज है, ठीक है। चलो अगला, अगला है आपका महासागर की पर्पटी मुख्यतः सिलिका और किसकी बनी होती है। कहने का मतलब यह है, जैसे मान लो ये पृथ्वी है और ये क्या, ये है महासागरीय और ये है महाद्वीपीय परपटी, ठीक है। तो जो महासागरीय परपटी है ये ये किसकी बनी होती है? देखो महाद्वीपीय और महासागरीय में कंफ्यूज मत होना। अगर कभी भी आपसे पूछा जाए कि परपटी किसकी बनी होती है तो बात खत्म, ये बनी होती है सियाल की। किसकी? ये बनी होती है सियाल की, सिलिका और एल्यूमिनियम। और एल्यूमिनियम ना दिया हो, एक मिनट, किसकी? महासागर की परपटी, उसकी बात कर रहे हैं ना हम, हाँ गलत लिखा हुआ है यहाँ होगा आपका, याद रखिएगा किसकी, जो परपटी है ये बनी होती है आपकी सियाल और एल्यूमिनियम की, ठीक है। जो मेंटल वाला भाग है ये ये किसका बना होता है? ये बना होता है सियाल और मैग्नीशियम का, सीमा का। किसका? सीमा का, सियाल और मैग्नीशियम का। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और जो कोर है ये बना होता है आपका निफे का, नियो, निकिल और आयरन यानी कि लोहे का, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से वह सागर कौन सा है जो भू आबद्ध है? आपको बताना है इनमें से वह सागर कौन सा है जो भू आबद्ध है, भूबद्ध है, मतलब आ, जि, जिसके चारों ओर, मतलब बीच में ये सागर है, है ना, और इसके चारों ओर भूमि है, ऐसा कौन सा है ये आपको बताना। बताओ कौन सा है? ये देखो, देख पा रहे हो, एक तो लेक बालकाश है, पर लेक बालकाश की तो बात ही नहीं की गई, बात की गई है आपके अरल सी की। अगर आप यहां पर देखें तो ये है कजाकिस्तान, ये है उज्बेकिस्तान, ये है अकटाऊ, है ना, और इसके बीच में ये क्या है? ये है अरल सी, जो अब सिकुड़ रहा है धीरे धीरे, पर ये क्या है? ये है अरल सी। तो अगर हम बात करें अरल सी की, तो जो अरल सी है वो क्या है? तो याद रखिएगा जो अरल सी है वो क्या है? भूबद्ध देश है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका डी, यानी कि अरल सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका निम्नलिखित में से कौन सी जलीय धारा एक शीतल जलधारा नहीं है? देखो जो जलधाराएं हैं उनके लिए एक फोटो है, अगर आप इसे ठीक से देख के पढ़ लें तो आनंद ही आ जाएगा और क्वेश्चन एक भी आपका गलत नहीं होगा ये, ठीक है। इसमें जो रेड जो है ये गर्म जलधाराओं को दिखा रहा है और जो काला है ये आपका आ, कोल्ड स्ट्रीम्स या कोल्ड या ठंडी जलधाराओं को दिखा रहा है, ठीक है। इनमें तो कौन सी एक शीतल जलधारा नहीं है? हम्बोल्ट कहां पर है? मतलब ठंडी नहीं है, मतलब गर्म है, ठीक है। हम्बोल्ट कहां है दिखा दो भाई, अच्छा इसमें नहीं दिखाया, हम्बोल्ट यहाँ होती है, ठीक है, पेरू के नीचे, ठीक है। ब्राजील गर्म है, आ, ओयोशियो बोरी उधर ये वाला हिस्सा ठंडी है, और कनारी, कनारी का है, कनारी एरिया ये भी ठंडी है। तो गर्म कौन सी है? तो याद रखिएगा मतलब नीली जो दिखा रहा है गर्म, और गर्म कौन सी हो गई? गर्म हो गई आपकी ब्राजील जलधारा। कौन सी गर्म हो गई आपकी? ब्राजील जलधारा। तो ये आपको याद रखना है। वह कौन सी सबसे बड़ी धारा है जिसके, जिसे उसके काले पानी के कारण काली धारा कहते हैं? जो आपने ओशियन स्ट्रीम देखी थी, इनमें कौन सी वह ओशियनिक स्ट्रीम है जो कि आपकी मतलब जिसका रंग ही काला है और जिसके चलते उसे काली जलधारा कहते हैं? आपको बताना है कौन सी एक हो जाएगी, ठीक है, बताओ जल्दी से। <clears throat> ओ इसमें तो दे नहीं रखी, कोई बात नहीं, पुराना वाला फोटो। कौन सी वाली है? तो जो ओयोशियो है, याद रखिएगा कौन सी, ये हो जाएगा आपका, सॉरी क्यूरोशियो, कहां पर है ये रही, क्या है ये जो जलधारा है चीन के पास है ना, चीन और बाकी के छोटे छोटे देश के पास ये ये जलधारा क्या है? क्यूरोशियो, और इसी की हम बात कर रहे हैं। ये आ, किसके आ, अपने रंग के कारण ये कैसी दिखाई देती है? ये काली, और इसीलिए इसे काली जलधारा कहते हैं। निम्नलिखित में कौन सी महासागर धारा एटलांटिक महासागर में नहीं पाई जाती? इनमें से कौन सी जलधारा है जो एटलांटिक महासागर में नहीं पाई जाती है? तो याद रखिएगा, अगर आपने यहां ध्यान दिया हो तो पेरू जलधारा, पेरू हम्बोल्ट यहां पर है, है ना, और ये है पैसिफिक ओशियन। ये क्या है? ये है एटलांटिक ओशियन। क्या है? ये है एटलांटिक ओशियन, एस आकार का। तो जो पेरू है ये एटलांटिक ओशियन में नहीं पाई जाती है, ठीक है। अच्छा, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? सारगैसो सागर जो है ये किस महासागर में स्थित है, ये आपसे पूछ रहा है। देखो अगर सारगैसो महासागर की बात करें तो सारगैसो महासागर नाम का कोई चीज है नहीं, पर किस क्षेत्र को सारगैसो, बेसिकली इसे सारगैसो महासागर इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर एक घास पाई जाती है जिसका नाम है सारगैसो, ठीक है। अच्छा, और वो कौन कौन सी जगह हो जाएगी? तो अगर आपने ध्यान दिया हो या नहीं दिया हो तो अब दे लो, ठीक है। रुको, इसमें तो नहीं है यार, रुको रुको, देखो जैसे ये है, ये मैप है आपका, यहां देखिए ये जो हिस्सा है ये ये जो हिस्सा है ना जो कि बनता है कनारी से नॉर्थ इक्वेटोरियल गल्फ स्ट्रीम और नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, इन दो तीनों के कारण ये जो यहां पर जो हिस्सा बनता है ना, ये ये जो हिस्सा है इसे बोलते हैं सारगैसो सागर। क्या बोलते हैं इसे? बोलते हैं सारगैसो सागर। यहीं पर सारगैसो गैस पाई जाती है और ये है आपका एटलांटिक महासागर में। कहां पर है? ये है आपके एटलांटिक महासागर में। तो ये आपको याद रखना है। आगे, दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की? दक्षिणी ध्रुव की खोज करने वाला कौन था? किसने दक्षिणी ध्रुव की खोज की है? तो याद रखिएगा जो दक्षिणी ध्रुव है इसकी खोज की है एमेंडसन ने। किसने दक्षिणी ध्रुव की खोज की है? एमेंडसन ने। और कब की है? तो याद रखिएगा 1911 में। कब? 1911 में की है। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की है? कमेंट में लिखकर बताओ, उत्तरी ध्रुव जो है इसकी खोज किसने की है और कब की है, यह आपको बताना है। कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए क्या हो जाएगा अगर इसकी बात मैं करूं कि उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान का नाम क्या है, तो उत्तरी भारत में है हिमाद्री, मैत्री, भारती और दक्षिण गंगोत्री। ये तीनों आपके दक्षिण गोलार्ध या कहूं अटलांटिक, सॉरी अंटार्कटिका, सॉरी क्या है, अंटार्कटिका महा महाद्वीप पर स्थित है वो तीनों, मैत्री, भारती और दक्षिण गंगोत्री। हिमाद्री आपका उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। चलिए आगे, पीसो किस देश की मुद्रा है? पीसो किस देश की मुद्रा है ये आपसे पूछ रहा है। दक्षिण Korea, Mexico, Japan, Italy. Peso is the currency of which country? किस कंट्री की क्या है आ, ये मुद्रा है पीसो। अच्छा, दक्षिण कोरिया की अगर मैं बात करूं तो मुद्रा क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी बॉन। इटली की हो जाएगी आपकी यूरो, और अगर जापान की बात करूं तो ये हो जाएगी आपकी एट। मैक्सिको बचा और इसकी मुद्रा है मैक्सिकन पीसो, ठीक है। अच्छा अगला, सऊदी अरेबिया की मुद्रा क्या है? सऊदी अरेबिया की मुद्रा है क्या, ये आपको बताना है, ठीक है। दीनार, रियाल, लीरा और पाउंड। सऊदी अरेबिया की मुद्रा क्या है? दीनार, रियाल, लीरा और पाउंड। इनमें से कौन सी सऊदी अरेबिया की मुद्रा है ये आपको बताना है। देखो अगर मैं दीनार की बात करता हूं तो याद रखिएगा जो दीनार है यह जॉर्डन की भी मुद्रा है। किसकी? जॉर्डन की मुद्रा है। लीरा की अगर मैं बात करूं तो यह तुर्की की मुद्रा है। इसके साथ साथ याद रखिएगा लेबनान की भी मुद्रा है। किसकी? लेबनान की। और इसके अलावा याद रखिएगा सीरिया की भी यही मुद्रा है, ठीक है। अगर मैं पाउंड की बात करूं तो यह ब्रिटेन की मुद्रा है। सही जवाब हो जाएगा आपका रियाल। क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका रियाल। अच्छा, डेट्रॉइट जो कि है यूएसए में, आपसे पूछ रहा है किसके लिए प्रसिद्ध है? वस्त्र, सीमेंट, इस्पात और automobile. Detroit is famous for which of the following industries? Clothing, cement, steel, automobiles. आपको बताना क्या हो जाएगा, ठीक है।
क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका डी, ऑटोमोबाइल। ठीक है, अगला आईटीसीजेड में सी का क्या अर्थ है? जो आईटीसीजेड है ना, इसमें जो सी है इसका मतलब क्या है? What does C stand for ITCZ, बताओ जरा क्या हो जाएगा। <clears throat> बताओ आईटीसीजेड क्या है? ये है आपका आईटीसीजेड, है ना। देखो ये सूरज के साथ याद रख लेना, बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है पर याद रखो। देखो जब सूरज यहाँ होता है ना तो ये आईटीसीजेड यहाँ होता है। जब सूरज साढ़े तेईस डिग्री यानी कि जब यह यहाँ पहुंच जाता है ना तो ये यहाँ पर स्थानांतरित होता है। जब ये मकर रेखा यहाँ पर पहुंच जाता है ना तो ये यहाँ स्थानांतरित हो जाता है, ये याद रखिएगा। ठीक है, आ, इतना याद रखना। आईटीसीजेड जो है इसकी फुल फॉर्म क्या है ये आपको बताना है, है ना। और इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका कन्वें कन्वेंशन। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका कन्वेंशन। तो ये आपको याद रखना है, या कन्वर्जेंस, कन्वेंशन संवहन और कन्वर्जेंस अभिसरण, सॉरी ये है, हाँ अभिसरण, ये क्या है? ये है कन्वर्जेंस। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका कन्वर्जेंस पूरा है इसका इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। नाम क्या है पूरा इसका? इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। आगे, भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान सर्वप्रथम किसने लगाया? Professor PC Mahalanobis, doctor B K R B Rao, Dadabhai Naoroji और एम जी रानाडे। मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया सबसे पहले किसने? दादा भाई नौरोजी ने। वैज्ञानिक आधार पर बी के आर बी राव ने। ठीक है, अच्छा आगे भारतीय आर्थिक समीक्षा जिसे बोलते हैं इकोनॉमिक सर्वे, ये पब्लिश किया जाता है किसके द्वारा? भारतीय आर्थिक समीक्षा फिल इन the blanks प्रकाशित करता है भारत सरकार, वित्त मंत्रालय, नीति आयोग और भारत के प्रधानमंत्री। The economic survey of India publishes, आपको बताना क्या हो जाएगा, बताओ जरा कौन पब्लिश करता है इसे? तो याद रखिएगा, नहीं कर रहे भैया, नहीं कर रहे। इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस करंट, तो जो कन्वर्जेंस है ना, सॉरी कन्वर्जेंस जोन, तो जो सी है ना वो कन्वर्जेंस अभिसरण। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो नॉर्थ ईस्ट जो व्यापारिक किरणें, सॉरी व्यापारिक जो हवाएं हैं ना, वो जो उत्तरी गोलार्ध में इस ओर बहती हैं, दक्षिणी गोलार्ध में इस ओर बहती है, दोनों ही हवाएं यहाँ पर क्या होती हैं, कन्वर्जेंस एक दूसरे से मिलती हैं, कन्वर्ज होती हैं, इसलिए इसे अभिसरण कहते हैं। यहाँ पर हवाओं का अभिसरण होता है, इसलिए उसे कन्वर्जेंस या अभिसरण कहा जाता है। क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा आपका वित्त मंत्रालय। भारत में आर्थिक सुधार नीतियां किस वर्ष लाई गई थी? इन्हें कहते हैं हम एलपीजी रिफॉर्म्स, जिन्हें हम कहते हैं लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। ये हम लेकर आए थे, है ना। बस आपको ये बताना है कि कब लेकर आए थे, ठीक है।
कब लेकर आए थे? तो याद रखिएगा ये लेकर आए थे आपका 1991 में। अगला, कौन सा बैंक पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहलाता था? इनमें से कौन सा बैंक है जिसे पहले हम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहते थे? याद रखिएगा आपकी एक क्लास है सुबह छह बजे करंट अफेयर की असुरी सर की, एक है आपकी नौ बजे सुबह गुलशन सर की मैथ की, एक क्लास है आपकी सुबह ग्यारह बजे जो कि अभी चल रही है जीएस की, मैं कराता हूँ। एक क्लास है आपकी दोपहर दो बजे हिंदी की, ये भी मैं ही कराता हूँ। एक क्लास है आपकी शाम को चार बजे रीजनिंग की, आपके अपने आ, जो निखिल सर हैं ये इस क्लास को कराते हैं। और एक क्लास है आपकी रात आठ बजे मैथ और रीजनिंग की, आपके अपने अजय सर इस क्लास को कराते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्लास है, अक्सर आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं उन्हें अजय सर अपनी क्लास में कराते हैं। ये सारी क्लासेस आपकी अभी जीडी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जीडी का जो एग्जाम है ये आपका कब होने वाला है? जो जीडी का एग्जाम है ये होने वाला है आपका आ, क्या कहते हैं, सॉरी दस जनवरी से डेट आ गई ना, तो दस जनवरी से ये एग्जाम होने वाला है। तो इस क्लास के साथ जुड़ जाइए पक्के से, आ, मतलब अच्छे से, है ना, चिपक जाइए इनसे, रोज आपको क्लासेस में आना है पर डे। और याद रखिएगा एसबीआई जो है इसमें जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है इसे अब कहा जाता है, जो पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया थी, ठीक है, याद रखिएगा। एक मिनट, देखो आप सभी के लिए जो है फौजी बैच जो है ये लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा कौन सा, आप सभी के लिए जो है ये फौजी बैच जो है ये लॉन्च किया गया है और इसे आप सभी को ज्वाइन ज्वाइन करना है। जो आपके एग्जाम जो है जो कि दस दस तारीख को शेड्यूल्ड है, दस जनवरी से जो की एग्जाम शेड्यूल्ड है उन सभी के लिए, तो याद रखिएगा ये फौजी बैच है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए आपको इसके साथ जुड़ना है और टू नाइन नाइन में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। याद रखिएगा ये वो नंबर है जिस पर, ओ सॉरी, ये जो टू नाइन नाइन है ये सिर्फ पच्चीस नवंबर यानी आज तक वैलिड है, तो अगर आपने इसे ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर इसे ज्वाइन कर लें। याद रखिएगा ये बैच मिलेगा आपको SSC MAKER पर, SSC MAKER मिलेगा आपको जो ऐप है ये मिलेगा गूगल प्ले स्टोर पर। ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप इस नंबर पर फोन कर सकते हैं। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए स्पेशल बैच है, मैथ रीजनिंग हिंदी जीएस आप यहाँ पर करते हैं। थ्री नाइन नाइन में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं, ठीक है। अच्छा आगे याद रखिएगा मैथ और रीजनिंग क्लास रोज रात आठ बजे एकदम बेसिक से आपके अपने अजय सर इस क्लास को कराते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ये आपकी क्लास है। अक्सर आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चन को जो है अजय सर यहाँ पर कराते हैं। अजय सर बताते हैं कैसे आप इन्हें एकदम बेसिक से कर सकते हैं, कैसे एकदम ट्रिक लगा के कर सकते हैं और आप जो है बिना पेन पेपर के इन्हें कैसे कर सकते हैं, ये आपके अपने अजय सर जो है आप, आपकी क्लास में बताते हैं। साथ में याद रखिएगा बहुत ही इनोवेटिव वे में ये क्लास होती है। अक्सर आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को अजय सर कराते हैं, तो इस क्लास के साथ जरूर जुड़िएगा। याद रखिएगा कुछ लिंक है, जैसे ये है ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके या प्ले स्टोर पर जाके अगर आप SSC MAKER सर्च करते हैं तो वहाँ ये ऐप आपको मिल जाएगा और जिस चैट बॉक्स में आप अभी हैं इसमें ऊपर पिन भी किया गया है। साथ में याद रखिएगा इस पर आपको daily quiz, mock test, important notes, e book और भी बहुत सी सुविधाएं मिलती हैं। आप हमें Instagram, फेसबुक, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। ये वो नंबर है जिस पर जो है, ये वो टेलीग्राम चैनल है जिस पर जो है आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ आपकी हर एक क्लास शेयर की जाती है। साथ में कोई नया इनिशिएटिव या थॉट होता है तो यहीं शेयर करते हैं। और एक चीज़ और आपको याद रखनी है, यही वो टेलीग्राम चैनल है जिस पर जो भी आपके एग्जाम से रिलेटेड कोई नया नोटिफिकेशन आता है तो यहीं प्रोवाइड आपको किया जाता है। ये है आपके अपने परिवार SSC MAKER के यूट्यूब चैनल का लिंक, तो इसे आपको शेयर करना है अधिक से अधिक, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। एक चीज और जो आपको याद रखनी है और वो ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए, क्लास को शेयर और लाइक जरूर कीजिए। जो कुछ भी नया मिला हो आज को क्लास में, उम्मीद करता हूं आपने लिखा होगा, क्योंकि जो आपने छोड़ दिया है, जो आपने नहीं लिखा है, यकीन मानिए वही आपके एग्जाम में आने वाला है और उस दिन आपको फिर दिन में तारे दिखेंगे अगर आप वाकई में पूरी ईमानदारी के साथ क्लास को नहीं करते हैं तब। आज की क्लास के लिए इतना ही। चलिए दो बजे मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।